Good morning, नमस्ते, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हाजिर हूं मैं आज आपके सामने डेवऑप्स का lecture नंबर 11 लेके, और जिसमें आज हमें स्टार्ट करना है Git। तो Git का ये पहला lecture है, बिल्कुल बुनियादी lecture है, सारे बेसिक्स क्लियर कर लेंगे, दिमाग में एक पिक्चर डेवलप कर लेंगे कि भैया हम Git क्यों इस्तेमाल कर रहे हैं। बड़ा दिलचस्प टॉपिक होने वाला है। कोई भी टेक्निकल नॉलेज, कोई भी पहले से नॉलेज होना जरूरी नहीं है, नॉन टेक्निकल बंदा हो, टेक्निकल बंदा हो, सबको बात समझ आएगी, ठीक है, सबका पैसा वसूल होगा, टेंशन नहीं लेने का, ठीक है। तो हम Git की बात करते हैं। Git क्या होता है, नाम आपको पता चल गया, इसका लोगो आपने देखा होगा, नहीं देखा है हमारे अभी वीडियो में आपको साइड में नजर आ रहा होगा। तो Git जो है इसकी आज हम बात करेंगे कि Git की हमें जरूरत क्यों पड़ी। देखिए, किसी भी टूल को डेवऑप्स के अंदर अगर हम पढ़ रहे हैं तो पहले हमें ये क्लियर होना चाहिए कि आखिर ये काम हमें क्यों करना है, इसकी जरूरत क्या है। क्योंकि कोई भी काम ना जरूरत के हिसाब से होता है, उसकी जरूरत हो तभी हम करते हैं उस चीज को, उस टूल को इस्तेमाल करते हैं। तो सबसे पहले देखिए, एक IT industry के अंदर या जहां सॉफ्टवेयर डेवलप किए जाते हैं वहां पे एक टर्म इस्तेमाल की जाती है, सॉफ्टवेयर कॉन्फ़िगरेशन मैनेजमेंट, या फिर एक और टर्म आप कह सकते हैं सोर्स कोड मैनेजमेंट। एक ही बात है, सोर्स कोड मैनेजमेंट। अब इसमें आपको कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है कि सोर्स कोड मैनेजमेंट क्या होता है। देखिए, कोड की बात हो रही है और सोर्स कोड की बात हो रही है, यानी जो सॉफ्टवेयर हम बनाने वाले हैं उसके लिए जो कोड हमारे डेवलपर लिख रहे हैं उसको मैनेज करना है, ठीक है। क्योंकि जब एक एप्लीकेशन बनती है, अगर फ्लिपकार्ट किसी ने बनाया होगा तो ऐसा नहीं है कि एक ही बंदे ने पूरा फ्लिपकार्ट का एप्लीकेशन डिजाइन कर दिया होगा, उसका पूरा लेआउट नजर आ रहा है जो भी आ रहा है, नहीं, कम से कम 50 बंदे वहां पे काम कर रहे हैं। अब 50 बंदों में एक बंदा होगा जो उसका लॉगिन पेज डिजाइन कर रहा है, उसका कोड लिख रहा है कि फ्लिपकार्ट पे लॉगिन कैसे होगा। अगला बंदा है वो ये डिजाइन कर रहा है कि फ्लिपकार्ट का जो एप्लीकेशन है वो दिखेगा कैसे, वो स्क्रोल कैसे होगा, कौन सा आइकन कहां नजर आएगा। अगला बंदा काम कर रहा है फ्लिपकार्ट के पेमेंट पे कि पेमेंट किस के ऑप्शन क्या क्या होंगे। अगला बंदा, एक बंदा और काम कर रहा है, वो काम कर रहा है कार्ट पे कि फ्लिपकार्ट का जो कार्ट है जिसमें आप आइटम ऐड करते हैं वो कैसा नजर आना चाहिए, क्या ऑप्शंस होने चाहिए। फिर और एक टीम है जो काम कर रही है कि प्रोडक्ट्स कैसे कैसे नजर आने चाहिए, कैसे स्क्रॉल होंगे, क्या क्लिक करने पे, यानी सबको छोटे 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 काम हमने पकड़ा दिए कि भैया आप ये कोड लिखो, आप ये कोड लिखो, आप ये कोड लिखो, ठीक है। अब लेकिन होता क्या था, आज से 15-20 साल पहले जब सॉफ्टवेयर डिजाइन किए जाते थे तब हमारे पास एज सच कोई टूल नहीं होते थे बहुत ज्यादा। तो अगर एक बंदे ने कोड लिखा है तो हमें दूसरे बंदे को मैनुअली देना पड़ता था।
उसको हम वो कोड देते थे कि भैया इसने यहां तक लिखा है, अब तुम अपना कोड देखो, दोनों को मैच करो, दोनों को मर्ज करो, एक बनाओ और आगे कंबाइन करके आगे भेजो। तो जो छोटे छोटे कोड्स थे उन्हें हमें मर्ज करना पड़ता था, देखना पड़ता था कंपैटिबल है या नहीं है, उसने क्या कोड लिखा है, मैंने क्या कोड लिखा है, दोनों साथ में मिलकर काम कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे। इस तरीके की बहुत सारी चीजें बात पहले के जमाने में हुआ करती थी। उसी टाइम ये एक टर्म मार्केट में आई, सोर्स कोड मैनेजमेंट, ठीक है। इसमें क्या करते थे, सपोज करें आपकी एक मैनेजर आपके पास है, मैनेजमेंट का मतलब मैनेजर है ना, तो एक मैनेजर आपके पास है और इस मैनेजर का काम क्या है कि जो मेरे बंदे हैं, जो मेरे पास मेरे एम्प्लॉयज हैं, उन एम्प्लॉयज ने जो कोड बना रखे हैं उन कोड्स को ये लेता है और उनको इकट्ठा करता है, कंपाइल करता है, देखता है कि कौन बंदा क्या कोड पे काम कर रहा है, किसने कितना कोड तैयार कर दिया है, क्या डिजाइन किया है, ये उन सारी चीजों की देखरेख करता है, ठीक है। अब इसको यह भी मालूम होना चाहिए कि इस बंदे ने कितना काम कंप्लीट कर लिया है, इस बंदे ने कितना कोड डिजाइन कर दिया है। इसको भी यह मालूम होना चाहिए कि इस बंदे ने कितना काम कंप्लीट कर लिया है, कितना कोड डिजाइन कर लिया है। सिमिलरली मैनेजर इन सब का ख्याल रखेगा और ये सारे बंदे मैनेजर को कोड भेजेंगे, ठीक है। इसने जो कोड लिखा है वो मैनेजर को भेज देगा, इसने जो कोड लिखा है वो मैनेजर को भेज देगा, इसने जो कोड लिखा है वो मैनेजर को भेज देगा। ये सारे अपना काम कर करके मैनेजर को भेजते रहेंगे। अब मैनेजर के लिए बड़ा मुश्किल काम है सबके कोड को संभालना और ये याद रखना कि इस बंदे ने, तीसरे नंबर के बंदे ने क्या काम किया था या तीसरे नंबर के बंदे ने कल क्या अपडेट किया था, इसके लिए बड़ा मुश्किल काम है, ठीक है। तो इन्हीं चीजों के लिए हमने जो है कुछ सॉफ्टवेयर डिजाइन किए, कुछ टूल डिजाइन किए, जिसको हम कहते हैं source code management. Source code management basically क्या काम करता है, आपके जितने भी कोड होते हैं, जितने भी आपके कोड्स होते हैं जो डेवलपर डिजाइन करते हैं, उनके वर्जन्स को संभाल के रखता है, ठीक है। अब वर्जन क्या होता है, वर्जन या सिंपल सी बात है कि मैंने आज एक फाइल लिखी, उसमें मैंने लिखा XYZ, ठीक है, आज मैंने इसमें ये लिखा, कल मैंने दोबारा ये फाइल ओपन करी और मैंने इसमें नया डेटा ऐड कर दिया ABC, तो ये इसका एक नया वर्जन बन गया। ये इसका वर्जन 1 था, my file version 1, और ये क्या है, my file version 1.1, क्योंकि मैंने इसमें कुछ अपडेट कर दिया, कोई नया कोड ऐड कर दिया। तो मैं इस तरीके से नए नए वर्जन्स बनाता था और मैं उन्हें मैनेज करता था। तो इन्हीं चीज को कहा जाता था source code management. Source code management का मतलब है कि आप अपने सोर्स कोड, यानी कि जो आप जिससे एप्लीकेशन बनाने वाले हैं, उन कोड्स को संभाल के रख रहे हैं, उनके हर वर्जन को संभाल के रख रहे हैं, ठीक है। तो अब ये काम था हमारा सोर्स कोड मैनेजमेंट का। अब इसके अंदर हुआ क्या, मैं आपको बताता हूं कि हमारे पास इसके अंदर भी दो तरीके के मैनेजमेंट सिस्टम होते हैं। एक होता है सेंट्रलाइज्ड Centralised version control system और एक होता है हमारे पास डिस्ट्रीब्यूटेड वर्जन कंट्रोल सिस्टम। तो ये दो तरीके के सिस्टम हमारे पास होते हैं। सोर्स कोड मैनेजमेंट कुछ नहीं है, ये एक तरीका है, it's a practice, ये एक तरीका है काम को करने का, ठीक है। अब सोर्स कोड मैनेजमेंट के लिए ही हमारे पास दो आप टूल कह लें, हमारे पास दो तरीके के सॉफ्टवेयर्स आते हैं, एक आते हैं सेंट्रलाइज्ड, एक आते हैं डिस्ट्रीब्यूटेड। तो पहले जो आते थे वो सेंट्रलाइज्ड आते थे, ठीक है। सेंट्रलाइज्ड कैसे काम करते थे अब जरा हम वो देखते हैं। तो डिफरेंट सॉफ्टवेयर्स को, डिफरेंट वर्जन्स को मैनेज करने के लिए जो मार्केट में टूल लाया गया वो था सेंट्रलाइज्ड वर्जनिंग मैनेजमेंट सिस्टम या सेंट्रलाइज्ड वर्जन कंट्रोल सिस्टम, CVCS इसे कहते थे। तो बड़ा पॉपुलर है ये टर्म CVCS। तो सेंट्रलाइज्ड वर्जन कंट्रोल सिस्टम क्या था, ये पहले जनरली यही इस्तेमाल होता था, Git के आने से पहले जनरली हम लोग CVCS ही इस्तेमाल करते थे। और इसमें क्या होता था कि इसमें सपोज करें ये एक बंदा, एक डेवलपर है, ये अपना कोड लिख रहा है, ये भी अपना कोड लिख रहा है, ये भी अपना कोड लिख रहा है, ठीक है। अब सब एक ही प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं, एक ही एप्लीकेशन पे काम कर रहे हैं। तो सपोज इसने कोई कोड लिखा, तो इसने वो कोड लिखने के बाद अपनी रिपोजिटरी, रिपोजिटरी क्या होती है, एक तरीके की स्टोरेज होती है। आप ये समझें कि ये एक स्टोरेज है या फिर ये एक फोल्डर है मेरा कहीं पर पड़ा हुआ रिमोट सर्वर पे, ठीक है। स्टोरेज या फोल्डर है जहां पे मैं अपना ये जो कोड है मैं डाल सकता हूं। तो ये मेरे पास एक रिमोट सर्वर जैसे कि सपोज कहीं पर भी है, क्लाउड पे भी हो सकता है, तो वहां पे मैं अपना कोड जो है वो मैं वहां पे अपलोड कर दूंगा, वहां पे डाल दूंगा, ठीक है। तो मैंने जो भी लिखा मैंने वहां पे डाल दिया, मैंने बंदे को बता दिया भैया ये कोड मैंने आज लिखा है, ठीक है। तो इस तरीके से क्या करते थे, हर बंदा अपना जो कोड है वो कमिट करता था। कमिट का मतलब होता है कोड को सेव करना। आपने अपने पीसी से उसको रिमोट सर्वर पे सेव कर दिया, ठीक है, जैसे कि अमेजन पे मैंने AWS cloud पे डाल दिया फॉर एग्जांपल, ठीक है। अब ऐसे ही इस बंदे ने भी अपना कोड लिखा, इसने भी यहां पे कमिट कर दिया, ठीक है। अब इस बंदे ने भी कोड लिखा, इसने भी यहां कमिट कर दिया। अब इसमें फायदा क्या था, इसमें फायदा यह हुआ कि अगर इस बंदे को यह देखना है कि यार मैं जो कोड लिख रहा हूं पहले मैं ये तो देख लूं ये बंदा क्या काम कर रहा है, क्योंकि इसने जो काम किया हुआ है मैं भी उसके अकॉर्डिंग ही अपने कोड को डिजाइन करूं, पता चले मैं ऐसा कोड लिख दूं कि इसके साथ मर्ज होने पर वो काम ही ना करे। हो सकता है, ठीक है, हो सकता है, क्योंकि आपको एक दूसरे की कंपैटिबिलिटी भी चेक करनी पड़ती है, या मैं वो कोड ना लिखने लग जाऊं जो ये भी काम कर रहा है, हम दोनों सेम ही कोड पे काम करने लग जाए, सेम ही तरीके की चीज पे काम करने लग जाए, ऐसा ना हो कि ये भी इस फीचर को बना रहा हो, इसके अंदर ऐड कर रहा हो। तो आप उस चीज को चेक कर सकते हैं। कैसे चेक कर सकते हैं, इसने भी अपना कोड यहां पे डाल दिया, इसने भी अपना कोड यहां पे डाल दिया और इसने भी। अब आप सेंट्रल रिपोजिटरी में जाके, ये मेरी सेंट्रल रिपोजिटरी है, सेंट्रल रिपोजिटरी का मतलब क्या है, एक स्टोरेज जहां पे सबका डेटा पड़ा हुआ है, सबके कोड पड़े हुए हैं, ठीक है।
तो आप अब ये यहां जाके इसके इस कोड को चेक कर सकता है, ये यहां से इसके कोड को देख सकता है, क्योंकि वो सेंट्रलाइज जगह पे पड़ा है, तो हर कोई एक दूसरे के कोड्स को एक्सेस कर सकता है, देख सकता है कि इस बंदे ने क्या काम किया है। तो इससे काम आसान हो जाता है, उसको भी आइडिया मिल जाता है, अच्छा ये बंदा इतना काम कर चुका है, इन इन चीजों पे काम कर चुका है, तो मैं अब इस चीज को ऐसे डिजाइन करता हूं, ठीक है। तो इन्हें एक दूसरे की कॉपी का पता चलता रहता है। या सपोज करो कि ये दोनों एक ही कोड को लिख रहे हैं, तो अब इसने जो कोड लिखा इसने यहां पे डाल दिया, अब ये अगले दिन आया, इसने उसका कोड देखा, अच्छा इसने यहां तक काम कर दिया है, ये उससे आगे शुरू करेगा। तो क्योंकि वो एक ही जगह पड़ा हुआ है तो दोनों इजीली काम कर सकते हैं सेम कोड के ऊपर। आज ये ऑफिस में आ रहा है, सपोज दिन में ये आता है, रात को ये आता है। या सपोज करें ये बंदा इंडिया में रहता है और ये बंदा यूएस में है, दोनों सेम प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं, तो जब इंडिया में दिन होता है वहां पे रात होती है, ठीक है। तो अब दिन में इसने कोड लिखा, इसने वहां पे डाल दिया, अब रात जब वहां पे मतलब दिन होगा यहां रात होगी, तो अब ये बंदा ऑफिस आएगा, अब ये देखेगा अच्छा इस बंदे ने आज इतना काम कर दिया, चलो बड़ा बढ़िया हुआ। अब ये उससे आगे कोड लिखना स्टार्ट करेगा, ये भी अपना काम जब पूरा कर लेगा तो उसको यहां पे कमिट करके चला जाएगा। कमिट का मतलब अपडेट करके चला जाएगा, सेव करके चला जाएगा। तो अब अगले दिन जब ये आएगा तो इसको उसमें नया काम ऐड मिलेगा। फॉर एग्जाम्पल इसने काम जोड़ा, इसने काम ए काम किया और इसने वहां कमिट कर दिया। अब ये बंदा आया, इसने वहां पे बी काम कर दिया, तो अगले दिन जब ये बंदा आएगा तो इसको अपनी कॉपी में सिर्फ ए नहीं मिलेगा, बी भी मिलेगा। क्यों? क्योंकि दोनों सेम प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं, तो ए और बी दोनों मिल गए। अब इसने सी से काम स्टार्ट करना है, बी तो उसने कर दिया पहले, तो इस तरीके से आपका काम जल्दी हो सकता है, ठीक है। तो इसे हम कहते थे सेंट्रलाइज्ड Version Control System, जहां पे आप इस तरीके से काम करते थे। एक सेंट्रल रिपोजिटरी होती थी, एक ही रिपोजिटरी होती थी जहां सब अपने कोड को अपडेट किया करते थे, ठीक है, अपने कोड को स्टोर या सेव करते थे, और वहां से एक दूसरे के कोड वो देख भी सकते थे, एक्सेस भी कर सकते थे। लेकिन फिर इसके अंदर एक ड्रॉबैक है, इसके अंदर कई सारे ड्रॉबैक्स हमें फील हुए बाद में। हालांकि उस जमाने के हिसाब से बहुत अच्छा था, लेकिन बाद में हमें रियलाइज हुआ कि क्या होगा अगर ये पूरे का पूरा रिपोजिटरी डाउन हो जाए, खराब हो जाए ये सर्वर, क्योंकि सारे कोड तो सबने यहां डाले हुए हैं। अब किसी दिन ये कोड ही खराब हो गया तो मेरे पास तो कुछ है ही नहीं, मैंने तो सारा वहां पे डाल दिया था काम करके, ठीक है। मेरे पास हो सकता है एक आधा कॉपी पड़ी हो, पर इसका मतलब सारे कोड तो नहीं होंगे ना, मैंने तो अपडेट करके काम मैं तो डेली वहां भेज देता था और हर बंदा ऐसे ही करता था, क्योंकि हम कंप्लीटली डिपेंडेंट थे इस रिमोट सर्वर के ऊपर। अगर ये रिमोट सर्वर खराब हो गया तो इस पे पड़ा हुआ सारा डेटा भी खराब हो जाएगा, अब कोई बंदा कुछ एक्सेस नहीं कर पाएगा। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, रिमोट सर्वर को एक्सेस करने के लिए आपको इंटरनेट चाहिए होता था, क्योंकि भैया आप AWS को भी तभी इस्तेमाल कर सकते हो ना जब आप इंटरनेट से कनेक्टेड हो, बिना इंटरनेट के तो AWS पे नहीं जा सकते आप। आप अपने सर्वर का RDP या SSH करके पुट्टी के थ्रू एक्सेस नहीं कर सकते। तो अब इंटरनेट नहीं है तब क्या करोगे? अब आप सपोज ऐसी जगह बैठे हो जहां पे इंटरनेट नहीं आ रहा, गांव में हो, देहात में हो, तो आप कोड पे काम ही नहीं कर सकते क्योंकि इंटरनेट मस्ट है। दूसरा ये स्लो भी था। स्लो क्यों था? क्योंकि इंटरनेट के थ्रू चल रहा है। अब आपने कोई कोड वहां पे अपडेट किया, उसमें टाइम लग रहा है, वहां से कोड आप निकाल के देख रहे हो, उसमें टाइम लग रहा है, तो वो सारी चीजों में टाइम लगता था। तो यहां से जब ये कोड लेते थे, सपोज करो अगले दिन ये आया और इसने ये फाइल रिपोजिटरी से उठानी है, तो उसको बोलते थे अपडेट करना, ठीक है, तो उसे अपडेट कहते थे। तो अब इसने अपडेट किया, तो अब क्या होगा कि इंटरनेट की वजह से बहुत सारे इश्यूज आ गए। एक तो ये स्लो हो गया, इसका जो काम था ना वो स्लो होता था क्योंकि आप कुछ अपडेट कर रहे हो उसमें टाइम लगता था, क्योंकि उसे रिमोट सर्वर पे भेजना है तो वो कोड को वहां भेजने में टाइम लगता था। वहां से कोड अगर हमें लेना है कि किसी बंदे ने अपडेट किया उसका कोड हमें डाउनलोड करना है या देखना है, तो उसको भी एक्सेस होने में, उसको रिसीव होने में हमें टाइम लगता था। तो बहुत सारे मेजर ड्रॉबैक्स हमने फील किए इसके अंदर, ठीक है। तो अब इन सारी चीजों की वजह से देखिए ये कुछ ड्रॉबैक्स हैं, ये कुछ ड्रॉबैक्स हैं सेंट्रलाइज्ड वर्जनिंग के, सेंट्रलाइज्ड वर्जन कंट्रोल सिस्टम के। It is not locally available. Locally available का मतलब है कि जो कोड वहां पे है वो सारा सब कुछ वहीं पर रिमोट पे है, आपकी हार्ड डिस्क में कुछ भी नहीं है, आपकी हार्ड डिस्क में कोई कोड पड़ा ही नहीं है। तो लोकल रिपोजिटरी या लोकली अवेलेबल का मतलब है कि मेरी हार्ड डिस्क में भी अगर वो कोड होता तो फायदा क्या होता, अगर ये सर्वर खराब भी हो गया तो मेरी हार्ड डिस्क में उसकी एक कॉपी पड़ी है, ठीक है। बट ऐसा नहीं होता यहाँ पे। Meaning you always need to be connected to a network to perform any action. तो इसका मतलब कुछ भी अपडेट करने के लिए, कुछ भी कमिट करने के लिए आपको इंटरनेट से जुड़े हुए होना जरूरी है। तो ये एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम था। Since everything is centralized, if central server gets failed, you will lose entire data. ठीक है, तो आपका अगर ये सेंट्रल सर्वर ही फेल हो गया, रिमोट सर्वर, तो क्या होगा, एंटायर डेटा आपका लॉस हो जाएगा। अब इसके जो टूल आते थे वो SVN जो था बड़ा पॉपुलर था पहले, तो हम लोग उसको इस्तेमाल करते थे, सब वर्जन आता था। तो ये जो हमारा सेंट्रलाइज्ड वर्जन कंट्रोल सिस्टम था इसमें कुछ ड्रॉबैक्स आ गए। अब उसके बाद जो आया मार्केट में वो आया distributed version control system, और जिसके लिए सबसे पॉपुलर है Git। तो अब पहले मैं Git की कहानी सुनाता हूं और फिर हम उसकी बात करते हैं कि वो कैसे बेहतर है इसके कंपैरिजन में। सेंट्रल रिपोजिटरी के ड्रॉबैक्स हमें पता चल गए, तो अब हम बात करते हैं कि भैया ये कैसे बेहतर है। सेंट्रल रिपोजिटरी के बाद आया था डिस्ट्रीब्यूटेड वर्जन कंट्रोल सिस्टम, और Git जो है वो एक डिस्ट्रीब्यूटेड वर्जन कंट्रोल सिस्टम है। तो इंटरव्यू में आपसे पूछा जा सकता है कि Git किस तरीके का वर्जन कंट्रोल सिस्टम है, वर्जनिंग कंट्रोल किसे कहते हैं, या दोनों में डिफरेंस क्या है, सेंट्रल वर्जन कंट्रोल सिस्टम और डिस्ट्रीब्यूटेड वर्जनिंग में क्या फर्क है। तो ये सारी बुनियादी बातें आपको पता होनी चाहिए जो आज के lecture में हम कवर कर रहे हैं। अच्छा, Git क्यों बनाया गया और Git किसने बनाया, तो मैं आपको बता दूं, जिस बंदे ने लिनक्स बनाया था, लाइनस टोरवाल्ड, उसी ने Git को बनाया, ठीक है।
लाइनस टोरवाल्ड। तो अब आप कहेंगे यार बड़ा सॉलिड बंदा है, लिनक्स भी बना दिया, Git भी बना दिया, इतनी कुछ चीजें बना दी। और कब बनाया था? 2005 में इसका पहला वर्जन आया था। तो अब इन्होंने 2005 में यह Git बनाया, तो इसकी जरूरत क्या महसूस हुई उन्हें? देखिए 2005 से पहले भी लाइनक्स जो है वो Version Control System इस्तेमाल करता था जिसका नाम था बिटकीपर। तो बिटकीपर को वो दूसरी कंपनी का प्रोडक्ट था जिसे ये थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर था जिसे लिनक्स जो है वो इस्तेमाल किया करता था वर्जनिंग के लिए या वर्जन कंट्रोल के लिए। लेकिन हुआ ये कि दोनों के बीच में कोई मसला हो गया और उसने ज्यादा पैसा कमाने के लिए इनसे टाई अप जो है वो ब्रेक कर लिया और लिनक्स को अपनी सर्विस देना बंद कर दिया। उसके बाद लाइनस टोरवाल्ड ने डिसाइड किया कि ठीक है, हम अपना ही एक वर्जनिंग सिस्टम बनाते हैं जो उससे बेहतर होना चाहिए। तो उन्होंने इसके लिए जो इस्तेमाल किया वो Git का इस्तेमाल किया और एक्चुअली में ये लाइनक्स कर्नल पे ही काम करता है। तो Git जो है वो लाइनक्स कर्नल पे ही काम करता है, स्पेशली लाइनक्स के लिए ही डिजाइन किया गया है। तो आप देखेंगे कि Git में बहुत सारे फीचर्स जो है वो बड़े ही इजीली कंपैटिबल है लाइनक्स के साथ, क्योंकि इसे लाइनस टोरवाल्ड ने ही बनाया है और उन्होंने ही लाइनक्स को बनाया था। तो ऑफकोर्स दोनों में आपको इजी एक कंपैटिबिलिटी नजर आएगी। दूसरा Git क्या है? Git is a software, ये एक सॉफ्टवेयर है, एक टूल है, ठीक है। इसे आप नेट से भी डाउनलोड करके अपने लैपटॉप में चला सकते हैं। इसे हम जब लैब करेंगे तो हम जब अपनी लिनक्स मशीन लेंगे तो उसमें हम इसे इंस्टॉल कर सकते हैं, उसमें हमें वहां पे मिल जाएगा ये पैकेट मैनेजर के थ्रू, जो हमारा मैनेजर होता है पैकेज मैनेजर, वहां से हम इसे डाउनलोड कर लेंगे। या मैक के अंदर भी ये बाय डिफॉल्ट आता है। तो Git जो है ये एक वर्जनिंग सिस्टम है, Version Control System है, जिसे लाइनस टोरवाल्ड ने डिजाइन किया था। डिफरेंट डिफरेंट कोड को अगर हमें रखना है तो हम कैसे रखेंगे, तो उसके लिए उन्होंने इसको डिजाइन किया था, ठीक है। तो अच्छा, एक चीज और मैं आपको अभी बताता चलूं कि GitHub का नाम भी कुछ लोगों ने सुना होगा, GitHub, ठीक है, GitHub वो अलग है Git और GitHub, क्योंकि नाम हमें एक जैसे लग रहे हैं Git और GitHub, तो आपने कंफ्यूज नहीं होना है, अलग चीजें हैं। GitHub एक अलग चीज है, GitHub इस लेवल पे काम करता है, ठीक है, GitHub इस लेवल पे काम करता है रिमोट सर्वर लेवल पे, और Git जो होता है वो इस लेवल पे काम करता है, इन दोनों लेवल पे काम करता है Git। Git काम करता है यहां पे, GitHub काम करता है यहां पे। तो GitHub एक सर्विस है, GitHub एक सर्विस है जो आपको रिपोजिटरी प्रोवाइड कराती है, स्टोरेज प्रोवाइड कराती है ये सारे कोड रखने के लिए। तो GitHub एक अलग चीज है, Git एक अलग चीज है। Git का कॉन्सेप्ट आपकी लोकल मशीन पे होता है, आप लोकल मशीन पे जो कुछ कर रहे हैं वो Git की हेल्प से आप मैनेज कर सकते हैं, वर्जनिंग अपने डिफरेंट डिफरेंट वर्जन्स को मैनेज कर सकते हैं। और GitHub जो है उनको रिमोटली एक सेंट्रलाइज जगह पे रखने का तरीका है, उस डेटा को क्लाउड पे रखने का तरीका है, आप ऐसे समझे। तो अभी आपने Git और GitHub के बारे में कंफ्यूज नहीं होना, अभी मैं सिर्फ Git की बात कर रहा हूं, ठीक है। तो Git जो है वो मैंने आपको बता दिया, लाइनक्स का ही प्रोडक्ट है और एक काइंड ऑफ सॉफ्टवेयर है, 2005 में आया था। अब ये किस तरीके से काम करता है, तो अगर आप इसे पिछले इमेज के साथ कंपेयर करें तो आपको यहां ये चीज नई नजर आ रही है। पहले रिपोजिटरी था, सेंट्रलाइज में भी रिपोजिटरी था और हमारे पीसी लगे हुए थे, ये भी हमारे पीसी हैं, PC1, PC2, PC3। लेकिन अब यहां पे क्या हुआ कि इस स्टोरेज के साथ साथ यहां लोकल स्टोरेज भी है। ये रेपो का मतलब रिपोजिटरी ही होता है, उसकी शॉर्ट फॉर्म है रेपो। रेपो का मतलब आप एक फोल्डर से समझ सकते हैं। तो ये रिमोट फोल्डर है, ये आपकी लोकल मशीन में फोल्डर है। यानी जो कोड भी आप यहां डाल रहे हो वो पहले आपको रेपो पे डालना पड़ेगा, लोकल रेपो पे, और फिर आप उसे भेजोगे अपने रिमोट सर्वर पे। तो इससे क्या होगा, आपकी एक कॉपी यहां रहेगी और एक यहां पे, यानी एक ये लोकल रेपो जो है ये इस पीसी का ही हिस्सा है, ठीक है। ये कंप्यूटर के अंदर जो हार्ड डिस्क होती है उसके अंदर ही एक हमारा फोल्डर बन जाता है रिपोजिटरी के नाम से, डॉट गिट के नाम से, तो उसके अंदर जो है हमारा डेटा पड़ा रहता है, ठीक है। अब उसके बाद आप उस डेटा को पुश करना चाहते हो, उस डेटा को आप GitHub पे डालना चाहते हो, आप GitHub इस्तेमाल कर सकते हो, आप कोई और सर्विस इस्तेमाल कर सकते हो, बिट बकेट इस्तेमाल कर सकते हो। तो आप उसके लिए आप कोई भी, आपकी मर्जी है, जरूरी नहीं है आप Git को GitHub में ही डालोगे डेटा को, आपकी मर्जी है, आप किसी भी सॉफ्टवेयर को, किसी भी सर्विस का इस्तेमाल कर सकते हैं अपने डेटा को स्टोर करने के लिए। तो फॉर एग्जाम्पल मैं GitHub की ही बात कर लेता हूं। तो GitHub जो है वो मेरी एक स्टोरेज सर्विस है जहां पे डेटा स्टोर कर सकते हैं, तो मैं पुश करके उसे GitHub में डाल दूंगा, ठीक है। तो इसका फायदा क्या है, देखिए अब मैं जरा डिस्ट्रीब्यूटेड Version Control System को आपको समझाने की कोशिश करता हूं कि अब यहां पे भी ये बंदे जो हैं ये अलग अलग प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं, ठीक है। अब सपोज करें कि आपने एक प्रोग्राम बनाना स्टार्ट किया, आपने एक प्रोग्राम रेडी कर लिया। अब आप अगले दिन फिर आए, आपने उस प्रोग्राम में थोड़ा प्रोग्राम और ऐड कर दिया, तो अब इतना प्रोग्राम आपका ऐड हो गया, ठीक है। अब आपने वो प्रोग्राम अपने क्लाइंट को दिखाया, आपके क्लाइंट ने कहा नहीं यार ये जो चीज आपने ऐड की है ना इसे हटा दो, तो आप कहोगे ठीक है इसे हटा देता हूं। तो अब उसे हटाने में अगर आप ये वर्जनिंग नहीं इस्तेमाल कर रहे होते तो आपको वो कोड को रिमूव करना पड़ता, ठीक है। बट क्योंकि आप वर्जनिंग इस्तेमाल कर रहे थे तो आपके पास कल वाला वर्जन अलग पड़ा होगा, आज वाला काम अलग पड़ा होगा, तो आप कल वाले वर्जन को उठाओगे और उसमें काम स्टार्ट कर दोगे, ठीक है। तो अब यहां पर क्या था, ये जो कॉन्सेप्ट है यहां पे क्या है, ये बंदा अपने कोड पे काम कर रहा है, ये बंदा अपने कोड पे काम कर रहा है, ये बंदा अपने कोड पे काम कर रहा है। अब यहां जो डिसएडवांटेजेस सेंट्रलाइज में थी कि हमें इंटरनेट से सब कुछ कनेक्ट रहना पड़ता था कोड को अपडेट करने के लिए, कोड को लेने के लिए, देखने के लिए, हमें यहां वो डिपेंडेंसी खत्म हो गई। क्यों खत्म हो गई? क्योंकि हम जो भी काम करेंगे अपनी ही हार्ड डिस्क में करेंगे, हम यहां पे कुछ नहीं कर रहे। यहां पे तो बाद की बात है, जब हमारा मन करेगा हम यहां पे डाल देंगे, यहां पे हम अभी कोई काम नहीं कर रहे, हम जो भी काम कर रहे हैं अपनी लोकल रिपोजिटरी में, यानी मेरे सिस्टम के अंदर ही एक फोल्डर बन जाता है, मैं उसके अंदर वो काम कर रहा हूं, बिल्कुल इसकी तरह बिहेव करेगा, पर वो है कहां पे, एक्चुअल में आप ही की मशीन में है। इससे क्या होगा, काम फास्ट होगा क्योंकि आप अपनी लोकल मशीन को ही एक्सेस कर रहे हो, ठीक है। तो आपको और दूसरी बात, इंटरनेट पे डिपेंडेंस खत्म हो जाएगी, क्योंकि अब इंटरनेट की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि आपकी जो लोकल रिपोजिटरी है वो आपके ही कंप्यूटर में पड़ी हुई है, तो आप उसी के अंदर अपना कोड अपडेट कर रहे हो। रिपोजिटरी जब भी मैं टर्म इस्तेमाल करूं, आप स्टोरेज के बारे में या फोल्डर के बारे में सोचें, तो आपका जो फोल्डर है वो आपके ही कंप्यूटर में है, तो आप उसको फास्ट एक्सेस कर सकते हैं, इंटरनेट की जरूरत नहीं है। सबसे बड़ी बात, अगर ये रिपोजिटरी डाउन भी हो जाए तो भी हमें टेंशन नहीं है, क्योंकि हर किसी के पास अपनी पर्सनल रिपोजिटरी है। रिपोजिटरी मतलब अपना पर्सनल फोल्डर है जिसमें उसने जितना भी काम अब तक किया है वो सारा पड़ा हुआ है। तो वो यहां भी पड़ा है, वो यहां भी पड़ा है, वो यहां भी पड़ा है, वो यहां भी पड़ा है। हर बंदे के पास इसकी कॉपी है, इस रिपोजिटरी में पड़े हुए काम की कॉपी हर किसी के पास है। यानी कि ये जो काम है ये सेंट्रलाइज ना होकर क्या है, डिस्ट्रीब्यूटेड है। ये तो डिस्ट्रीब्यूटेड का मतलब क्या हो गया कि आपके कोड की जो कॉपी है वो एक जगह ना होकर मल्टीपल जगह पे डिस्ट्रीब्यूटेड है। तो इसका मतलब अगर ये खराब भी हो जाए तो इसके पास सारा कोड पड़ा होगा, जितना भी अपडेटेड कोड होगा, जितनी भी ब्रांचेस का, वो सारा इसके पास भी होगा, इसके पास भी होगा, इसके पास भी होगा। तो अगर ये इसका भी खराब हो गया, इसका भी खराब हो गया, तो इससे भी ले सकता है, क्योंकि इसके पास भी रिपोजिटरी का सारा कोड अवेलेबल है। तो आपका डेटा जो है वो एक जगह ना होकर मल्टीपल जगह पे है, इसीलिए इससे बेनिफिट ये है, अगर एक कॉपी खराब हो गई तो दूसरी जगह से आप उस कॉपी को रिट्रीव कर सकते हैं। तो ये एक बेनिफिट है। Version Control System तो है ही। Version Control System कैसे है, आप अगर छोटे से छोटा कोई चेंज भी करोगे तो वो भी इन सबको पता चल जाएगा, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आपने कोई बहुत बड़ा कोड लिखा, उस कोड में आप कुछ चेंजेस कर दें तो वो मुझे पता नहीं चलेगा, या इस बंदे को पता नहीं चलेगा, या इस बंदे को पता नहीं चलेगा। अगर ये बंदा कोई भी चेंज अपने कोड में करेगा तो उस कोड की एक कमिट आईडी बन जाती है, उस कमिट की, मैं वो हम सब बाद में डिस्कस करेंगे, तो उससे ये पता चल जाता है कि इस कोड पे किस बंदे ने क्या चेंज किया था और कब किया था। तो इससे हम पता लगा सकते हैं कि इस कोड के साथ छेड़खानी किसने करी है, वो पता चल जाएगा, आप नहीं छुपा सकते, और क्या चेंजेस करें ये भी पता चल जाएगा, ठीक है। तो ये एक Version Control System है। इसका मतलब कि जितने भी वर्जन है कोड के, आपके प्रोग्राम के, उन्हें आप एक जगह रख सकते हैं, ठीक है। तो इसके लिए हम Git का इस्तेमाल करते हैं। सबसे फेमस Git है, इसके अलावा mercurial भी आता है, mercurial भी कुछ जगह इस्तेमाल होता है, बट कम ही इस्तेमाल होता है। जनरली जो इस्तेमाल होता है वो हम लोग Git का इस्तेमाल करते हैं। तो अब ये आपको पूरी पिक्चर क्लियर हो गई। तो ये लोकल रेपो क्या है, ये आपके कंप्यूटर में ही पड़ा हुआ एक फोल्डर है जिसके अंदर आप सारा काम करते रहते हो, ठीक है। आप जब अपना काम कर लोगे, जब अपना कोड लिख लोगे तो आप कमिट कर दोगे। कमिट करने का मतलब है मैंने अपने कोड को यहां पे सेव कर दिया। कहां सेव कर दिया? लोकल रेपो में या अपने फोल्डर में मैंने उस काम को सेव कर दिया। जब अगले दिन आप आओगे तो आप अपडेट करोगे। अपडेट करने का मतलब है कि आपने उस कोड को लिया और अब उसको कुछ और आप काम करना चाहते हो। तो इसी तरीके से आप कमिट करते रहोगे, अपने कोड्स को अपडेट करते रहोगे। और अगर अब आप चाहते हो कि मैं इस कोड को यहां से उठा के मैं GitHub में डाल दूं, यानी कि क्लाउड पे डाल दूं, ताकि और बंदे भी उसको एक्सेस कर सके, क्योंकि इसको ये एक्सेस नहीं कर सकता। मेरी लोकल रेपो में क्या पड़ा है उसको ये PC2 नहीं देख सकता, तो मैं अगर चाहता हूं कि मैं इसे बाकी बंदों के साथ भी शेयर करना चाहता हूं कि वो मेरा कोड या मेरा काम देख सकें कि मैंने कहां तक कर लिया है, तो मैं उसे GitHub एक सर्विस है उसके थ्रू मैं उसकी सेंट्रल रिपोजिटरी में डाल सकता हूं। ये सेंट्रल रिपोजिटरी उसी को दिखा रहा है और यहां पे से फिर ये बंदा उस कोड को उठा सकता है, देख सकता है कि मैंने क्या चेंजेस आज किए हैं, उसको पता चल जाएगा, वो उसको रिट्रीव कर सकता है, उसको पुश करके वो मंगा सकता है, उस कोड को उसको देखेगा और उसमें वो अपना काम एड ऑन करेगा, अपना काम स्टार्ट कर देगा आगे से करना। तो इस तरीके से ये पूरा डिस्ट्रीब्यूटेड वर्जन कंट्रोल सिस्टम काम करता है। In distributed version control system every contributor has a local copy और clone of the main repository, यानी जो हर कंट्रीब्यूटर है, हर बंदा है, उसके पास एक क्लोन यानी कि एग्जैक्ट कॉपी होगी इस सेंट्रल रिपोजिटरी की, जो कहां पर पड़ी होगी, लोकल रेपो में पड़ी होगी। ठीक है, तो everyone maintains a local repo of their own which contain all the files and metadata present in main repository. तो मेन रिपोजिटरी में जो कुछ भी है वो इनकी लोकल रेपो में भी पड़ा हुआ है। इसका सबसे बढ़िया बेनिफिट यही है कि इसके लिए इंटरनेट की जरूरत नहीं है, आप लोकल रेपो के साथ काम करते रह सकते हो, आपको किसी तरीके की कनेक्टिविटी किसी उसकी जरूरत नहीं है, बहुत फास्ट होता है, रिलायबल है और आप अपने काम को बढ़िया तरीके से कर सकते हो। तो ये अब आपको I hope समझ आ गया होगा कि Git की हमें जरूरत क्यों है। तो Git की हमें जरूरत क्यों होती है? डिफरेंट डिफरेंट जो मल्टीपल वर्जन्स हम बनाते हैं अपने काम के। आज मैंने कोई कोड लिखा, कल मैंने उसमें कुछ चेंजेस किए, परसों मैंने कोई और चेंजेस किए, अब मैं 5 दिन से लगातार चेंजेस कर रहा हूं, उसके बाद मैं फील करता हूं कि नहीं यार, तीसरे दिन जो मैंने कोड बनाया था वो सबसे बढ़िया था। तो अगर उसका वर्जन ही अवेलेबल नहीं है तो मैं तीसरे दिन का कोड नहीं देख सकता। अब मैं परेशान हूं, अब मैं कहूंगा यार अब ये सारा कोड मैंने तीसरे दिन क्या किया था मुझे एग्जैक्ट याद नहीं आ रहा कहां कहां चेंजेस किए थे। बट अगर आपने उसके वर्जन्स बना रखे हैं तो कोई टेंशन नहीं है, तीसरे दिन का वर्जन अलग से दिख जाएगा आपको, अच्छा ये मैंने उस दिन काम किया था, एग्जैक्ट आपके पास पड़ा होगा, वो कोड निकाल लो दोबारा से। तो आप जब हर दिन ये वर्जन कंट्रोल के थ्रू आप जब ये काम करते हो, कोड को कमिट करते हो, तो उनके वर्जन्स क्रिएट होते जाते हैं। फिर आप जिस दिन का जो भी वर्जन देखना चाहते हो वो आप वहां से पुश करके ले सकते हो और वो आपके पास आ जाएगा, आप उस पर फ्यूचर में काम स्टार्ट करते हो। Git के अंदर कुछ टर्म्स है जिन्हें हमें डिस्कस करना है, बट उससे पहले अब मैं दोनों के डिफरेंसेस जो हमने पढ़े हैं उनको डिस्कस कर लेते हैं कि सेंट्रलाइज्ड और डिस्ट्रीब्यूटेड में बेसिक डिफरेंसेस क्या है। तो एक बार जरा इन दोनों के डिफरेंसेस भी हम लोग डिस्कस कर लेते हैं कि भैया सेंट्रलाइज्ड वर्जन कंट्रोल सिस्टम और डिस्ट्रीब्यूटेड वर्जन कंट्रोल सिस्टम में क्या बुनियादी फर्क है। जो अब तक हमने पढ़ा है उसे मैंने यहाँ पॉइंट्स में भी लिख दिया सो that आप फ्यूचर में अच्छे से मेमोराइज कर सके, कोई इंटरव्यू में पूछे तो ये 2-4 पॉइंट आप दोनों के बीच में बता सके। पहला है, in CVCS a client need to get local copy of source from server.
Do the changes and commit those changes to central source on server. यानी हर बार क्लाइंट को जो है, क्लाइंट सर्वर मॉडल होता है यहाँ पे, सर्वर से वो हर बार कॉपी लेगा, उस कोड पे काम करेगा और सर्वर पे डाल देगा। उसके खुद के पास उस कोड की कोई कॉपी नहीं होती, वो जो भी काम करेगा वो सर्वर पे डाल देगा, जो भी अपडेट करेगा सर्वर पे अपडेट करेगा। उसे हर टाइम सर्वर के साथ कनेक्ट रहना जरूरी है उस काम को करने के लिए, ठीक है। CVCS, अच्छा अब दूसरी तरफ अगर मैं बात करूं इसके कंपैरिजन में DVCS की, तो in DVCS each client can have a local branch as well as and have a complete history on it. यहां ब्रांच की बात कर रहे हैं या लोकल रिपोजिटरी कह लें, एक ही बात है, बल्कि मैं यहां पे लोकल रिपोजिटरी ही लिख देता हूं ताकि आप कंफ्यूज ना हो। लोकल रेपो, ठीक है, local repo as well and have a complete history on it. तो उसके पास सारा डेटा जो है अपनी लोकल स्टोरेज में भी होता है, जो कुछ वहां पे पड़ा है मेरे रिपोजिटरी, सेंट्रल रिपोजिटरी में पड़ा है, दोनों जगह सेंट्रल रिपोजिटरी होती है, ठीक है। वो GitHub हो सकता है हमारा GitHub जो हमारी सर्विस है, स्टोरेज जो है क्लाउड पे पड़ी हुई, तो वो हो सकती है, लेकिन यहां पे इसके पास अपनी लोकल कॉपी भी होती है, ठीक है, तो इसे डिपेंडेंट नहीं रहना पड़ता उस स्टोरेज के ऊपर, इसके पास अपनी कॉपी है। Client need to push the changes to branch which will then be push to server repository. तो क्लाइंट पहले अपने चेंजेस को ब्रांच में पुश करता है, या आप कह लें कि कमिट करता है लोकल रिपोजिटरी में, और उसके बाद वो उन्हें पुश कर देता है सर्वर के ऊपर, ठीक है। यहां दूसरे डिफरेंस की बात करें तो CVCS को समझना या सीखना ज्यादा आसान है इन कंपैरिजन टू DVCS, क्योंकि इसके जो कोड्स हैं वो कॉमन होते हैं और बड़े सिंपल होते हैं, जबकि यहां पे आपको कुछ अलग अलग कमांड्स और कोड याद करने पड़ेंगे, बट इतना मुश्किल भी नहीं है। मैं आपको सिर्फ 8 या 10 कोड बताऊंगा, कमांड बताऊंगा, और आप हैबिचुअल हो जाएंगे, आप एक्सपर्ट हो जाएंगे। तो ऐसा कुछ नहीं है, सीखने का तरीका सब कुछ है, डरना नहीं है अभी से, ठीक है, मैं बता रहा हूं आपको। डीवी, अच्छा अब दूसरे डिफरेंस की बात करें, working on branches is difficult in CVCS। Branches अभी क्या होता है अभी के लिए आप रहने दें, क्योंकि ब्रांचेस का कॉन्सेप्ट गिफ्ट में मैं आपको डिटेल में बताऊंगा, कोई परेशान होने की जरूरत नहीं है। बट सिर्फ यहां याद रखें कि यहां जब आप पढ़ लेंगे ये सारे टॉपिक तो उसके बाद ये डिफरेंसेस देखिएगा, आपको ज्यादा अच्छे से समझ आएगा। तो और मैं आपको एक चीज और बता दूं कि Git के जो लेक्चर हैं, यानी जो अब हम आज जो लेक्चर देख रहे हैं, आपको इसे देखना कैसे है मैं आपको बताता हूं। Git के मेरे जितने भी अपकमिंग लेक्चर्स आएंगे उनको आप एक बार थोरोली बस देख लें, आपको एक बार देखना है, ठीक है। आप उसके नोट्स बनाए ना बनाए, बट एक बार आप उनको सिर्फ देख लें। पूरा देखने के बाद जब Git के आप सारे लेक्चर्स वन बाय वन देख लेंगे, उसके बाद नेक्स्ट टाइम आप पहले लेक्चर से उठाएं और आप देखें, आपकी अंडरस्टैंडिंग डबल हो जाएगी, 200% हो जाएगी। आपको हर एक बात समझ आ रही होगी। उसके बाद आप लैब परफॉर्म करें, उसके बाद आप इन बातों को पढ़ें, आपको सब कुछ समझ आ रहा होगा कि ये मैंने क्या लिखा है। अभी सब कुछ नया लग रहा है, आपको इन्हें दो बार देखना है। जैसे डॉक्टर होता है ना, बताता है सुबह भी दवा खानी है और शाम को भी खानी है, तब असर होगा। तो आपको भी इन लेक्चर्स को दो बार देखना है, ये बात आप याद रखिएगा। और एक साथ दो बार नहीं देखना है, एक बार पूरे Git के अगर मेरे 10 lecture आने वाले हैं तो टोटल 10 लेक्चर्स आप एक बार देख लें, जब वो कंप्लीट हो जाए तब दोबारा फर्स्ट से स्टार्ट करें, ठीक है। तो ये आपको तरीका अपनाना है, आप एक्सपर्ट हो जाएंगे। जो तरीका मैं बता रहा हूं आप बस उसे फॉलो करें, आपको मैं एक्सपर्ट बना दूंगा, ठीक है। अच्छा, मैं बार बार इधर से उधर ही हो रहा हूं, ठीक है। तो अच्छा, तो working on branches is difficult, तो ये मैं आपको बाद में बताऊंगा कि ये क्या होता है, ब्रांचेस क्या होती है। बट इसमें cvcs में काम करना मुश्किल है ब्रांचेस के अंदर, जबकि यहां पे काम करना इजी है, ठीक है। तो यहां पे काम करना मुश्किल नहीं है। अच्छा, एक चीज और, यहां पे कॉन्फ्लिक्ट्स आने के चांसेस ज्यादा रहते हैं। कॉन्फ्लिक्ट्स का मतलब है कि एक कोड एक बंदे ने बनाया, दूसरे बंदे ने एक कोड बनाया, जब हम उन्हें मिलाते हैं, जब हम उन्हें मर्ज करते हैं, जोड़ते हैं, तो यहाँ कॉन्फ्लिक्ट्स आते हैं, एरर्स ज्यादा आते हैं। जबकि dvcs में वो चीज मिनिमाइज हो जाती है, कम हो जाती है। 100% तो नहीं हम अलग कर सकते, बट हाँ मिनिमाइज हो जाती है। CVCS system do not provide offline access. Offline access का मतलब बिना इंटरनेट के आप इस पे काम नहीं कर सकते, क्योंकि आपको हर टाइम सेंट्रल सर्वर के साथ कनेक्ट होना जरूरी है, ठीक है। तो ये सबसे बड़ा डिसएडवांटेज है इसका, सेंट्रल सर्वर के साथ कनेक्ट होना, इंटरनेट के थ्रू कनेक्ट रहना जरूरी है। इंटरनेट नहीं है तो काम बंद आपका, आप काम ही नहीं कर सकते, फिर आप अपना कोड लिख ही नहीं सकते, क्योंकि आप जो भी काम कर रहे हो आप सेंट्रल सर्वर से कनेक्ट होके कर रहे हो। तो ये बड़ा इसमें डिफिकल्ट है। जबकि यहां पे ऐसा कुछ नहीं है, आप अपनी हार्ड डिस्क के साथ काम कर रहे हो, आपके हार्ड डिस्क में चेंजेस हो रहे हैं, आपको वहां पे कब डालना है, सेंट्रल सर्वर पे कब डालना है, वो आपके ऊपर है। आप शाम को डाल दो उसके ऊपर कोड को, कोई फर्क नहीं पड़ता, कल आके डाल दो, क्योंकि सारे आपके चेंजेस आपकी हार्ड डिस्क में पड़े हुए हैं, लोकल रिपोजिटरी में पड़े हुए हैं। समझ आ रही है बात? तो working on branches is easier in DVCS, less conflicts यहां पे होते हैं और are working fine on offline mode, ठीक है। तो ये ऑफलाइन मोड पे बड़े अच्छे से काम करता है। क्यों? As a client copies the entire repository, entire repository copy होती है उनकी लोकल मशीन के ऊपर या आप लोकल रिपोजिटरी के ऊपर, ठीक है। तो कई सारे टर्म्स आएंगे, आपको उन्हें कंफ्यूज नहीं होना है। ये स्लो होता है, क्यों होता है? क्योंकि भैया इसे इंटरनेट से कनेक्ट होकर सर्वर के साथ काम करना पड़ता है। ये इसीलिए फास्ट होता है क्योंकि ये इसे अपनी ही हार्ड डिस्क को एक्सेस करना है, सारे कोड को वहीं अपडेट करना है, ठीक है। If CVCS server is down क्या होगा? डेवलपर can not work, वो काम ही नहीं कर सकते और इवन उन्हें कोड भी नहीं मिलेगा, सारा कोड गायब हो जाएगा उनका, बर्बाद हो जाएगा, उनकी सारी मेहनत खराब हो जाएगी। जबकि यहां पे अगर ये सर्वर डाउन होता है, developer can work using their local copies, even उसके बाद वो उस कॉपी को दोबारा से जब सर्वर अप होगा दोबारा अपडेट कर देंगे और सारा डेटा फिर सेंट्रल रिपोजिटरी में आ जाएगा। तो ये बुनियादी डिफरेंस है सेंट्रल Version Control System में और डिस्ट्रीब्यूटेड Version Control System में। क्यों जरूरी है वर्जनिंग, ये आपको I hope इस lecture में क्लियर हो गया होगा। मैं इस lecture को अब ज्यादा लंबा नहीं करता क्योंकि ये बुनियादी lecture है, तो इसको आप एक दो बार देख लें, अच्छे से देख लें और समझने की कोशिश करें कि वर्जनिंग क्या होती है, हमें क्यों जरूरत है। तो अब इसे हम Git को सबसे पहले क्यों पढ़ाते हैं, क्योंकि ये कोई भी डेवलपर है वो सबसे पहले क्या लिखता है, कोड लिखता है। तो आपने कोड नहीं लिखना है। अगर आप कोड आपकी हो सकता है छोटी कंपनीज में कोड भी कई बार अगर आपको आता है काम कोड का, कोडिंग का, तो आपसे करवाया जाए, बट अगर आपको नहीं भी आता है तो Git पे काम करना मैंडेटरी है, ये तो आपको आना चाहिए। क्योंकि अगर आपके डेवलपर ने कोड आपको दिया है, वो कहता है ये मेरी GitHub का ये है, मैंने GitHub में कोड डाला हुआ है पब्लिकली, आप इसे एक्सेस कर लो, ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए कैसे एक्सेस करना है। वो कहता है इस वर्जन को एक्सेस कर लो या इस कमिट आईडी वाले कोड को एक्सेस कर लो, कैसे करना है, कैसे उसको लेके आना है, अपने रिपोजिटरी में कैसे लेके आना है। वो आपसे कहता है आप अपनी रिपोजिटरी में ले लो लिनक्स के ऊपर, तो आपने कैसे लेना, ये सारा काम आपको पता होना चाहिए, ठीक है। कोड आपको नहीं लिखना है, बट काम आना चाहिए कि कोड को कैसे वर्जन कंट्रोल कैसे होता है, वो सारी बातें आपको क्लियर होनी चाहिए। I hope इस लेक्चर ने आपकी बुनियाद को बना दिया होगा और आपको एक पिक्चर माइंड में क्लियर हो गई होगी कि Git के अंदर हम क्या करने वाले हैं। पहले हम Git पढ़ेंगे, Git के बाद मैं GitHub भी आपको पढ़ाऊंगा। Git और GitHub दोनों हमने पढ़ने हैं, ठीक है। GitHub जो है वो एक सर्विस है, जो सेंट्रल रिपोजिटरी की जिसमें मैं बार बार बात कर रहा हूं ना, जो सर्वर पे पड़ा हुआ है, वो उसकी जगह हम GitHub का इस्तेमाल करेंगे, जिसका मालिक आज की डेट में कौन है, माइक्रोसॉफ्ट है, ठीक है। माइक्रोसॉफ्ट ने बहुत बड़ी कीमत देके GitHub को खरीदा है, ठीक है, तो वो भी बात हम करेंगे। तो कई सारी दिलचस्प बातें हम लोग करेंगे। तो चलिए इस लेक्चर को यहीं खत्म करते हैं किसी खूबसूरत शेर के साथ। शेर एक ये याद आता है कि फासले ऐसे भी होंगे ये कभी सोचा न था, फासले ऐसे भी होंगे ये कभी सोचा न था, सामने बैठा था मेरे और वो मेरा न था। और एक बड़ा छोटा सा शेर है वहां पर, बड़ा अच्छा है, बड़े खूबसूरत अल्फाज हैं कि ये काम दोनों तरफ हुआ है, ये काम दोनों तरफ हुआ है, उसे भी आदत पड़ी है मेरी। चलिए, ख्याल रखिए अपना और दुआओं में याद रखिए।